दोस्तो नमस्कार आप सुन रहे हैं इस वक्त नब्वे दसमलाव चारमे का हर्च में कुमाउवानी और मैं हूँ आपकी रेडियो साथी हेमा तो साथियो वर्तमान समय को देखते हुए आज हर व्यक्ति सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहा है शोशल मीडिया के अलग-अलग प्लेटफोर्म पे गलत और भ्रामक जानकारी का शिकार भी हो रहे हैं तो दोस्तो इन ही सब बातू को ध्यान में रखते हुए और लोगों की जागरुपता के लिए फैक्ट शाला और कुमाउवानी की साजह प्रयाज से हम आपके लिए लेकर दोस्तो यह कारिक्रम फैक्ट साला की तरफ से मीडिया और सूचना साक्षर्ता पर जागरुपता के लिए प्रसारित किया जा रहा है इंटरनेट के जरिये डिजिटल दुनिया के साथ हमारा तालमेल दिन प्रति दिन बढ़ रहा है हमें बहुत सी सूचनाएं इंटरनेट क माध्यम से मिलती हैं चाहे वो समचार हो या कॉंटेंट जिसे हमने सोचल मीडिया वेबसाइट या अन्य डिजिटल बातचीत और वीडियो प्लेटफॉर्म से प्राप्त किया हो कारिक्रम का मकसद ऑनलाइन उपलब्ध जानकारियों को लेकर बहतर समझ और विशलेशन करन में मदद करना है या शुरंखला श्रोताओं को उन टूल्स से अउगत कराएगी जिनके माध्यम से वे गलत सूचनाओं को पहचानने और सूचना के विश्वस्निय श्रोतों तक पहुंशने में समत्त हो सके लेकिन इससे पहले की हम इन मुद्दों पे चर्चा करें तो और इसके अलग-अलग रूप क्या है मेरा नम कविता है और इन्फोर्मेशन क्या है इसके बारे में या सूचना क्या है इसके बारे में मैं कहना चाहूंगे कि जो सूचना है जिसको अंग्रेजी में इन्फोर्मेशन कहते हैं यानि कि जब हमें किसी माध्यम से कोई जानकारी मिलती है, वह सूचना कहलाती है। जैसे उधारन के तौर पर बोलूं, माल लिजे एक ख़बर आई कि नैनी ताल में जो बाग है उसने किसी पे हमला किया या फिर नैनी ताल के जो जू है उसमें बागों की संक्या में बड़ोत्री हुई, यह हमालने एक न्यूज है, दूसरी ख़बर आती है नैनी साल के जू म सूचना एक एसी चीज है जिसकी हम सबको जरूरत होती है चाहे यह एक व्यक्ति के बारे में हो या किसी जगह के बारे में किसी समुदाय को लेकर या किसी देश और दुनिया के बारे में सूचना मानव जाती के विकास का आधार है तो इसकी एहमियत कहीं अधिक बढ़ जाती है चाहे वो सरकारी स्कीम हो नागरिक अधिकार का मामला हो या फिर मौसम स्वास्त सिक्ष्या आदिस से जीवन का कोई भी पहलू हो सूचना के प्रती उदासीन भावना व्यक्ति और समाच के लिए हानिकारिक हो सकता है कि वास्तों में सामुदायक रेडियो का मकसदी है कि जिन लोगों की सूचना तक पहुंच नहीं है ऐसे हासिये पर खड़े लोगों तक सूचना पहुंचान और उन्हें सिक्षित करना इसका सबसे सटीक उदाहरण वर्तमान में चल रही महमारी है इस दौरान लोगों के बीच कोरोना वाइरस और इससे कैसे बचाव करें इसकी सूचना और जागरुकता की कमी की वजह से बेहत कम समय में यह महमारी विश्व स्तर तक काफी तेजी स से फैल गई है नजाने कितने लोगों की जान चली गई बहराल भारत सरकार लगतार मास के पहनने सामाजिक दूरी और हाथों की सफाई को लेकर राश्ट्री स्तर पर काम कर रही है ताकि कोविड-19 के फैलाओं को रोका जा सके सही सूचना हमारे लिए कवच की तरह है यह हम में ससक्त करती है आप दा और गमभी स्थिती से बचाती है यह हमारी सोच विचार और तो धानले में मदद करती है यह हमें रास्ता दिखाती है जिसके जरिये हम अपने जीवन का मार्ग दर्शन करते हैं जानकारी के बिना जो घटनाए हमारे जीवन को आकार देती है ना तो हम उन्हें समझ सकते हैं और ना ही उन पर प्रतिकिरिया दे सकते हैं इसलिए ही कहा जाता है कि सूचना ताकत है सूचना सही भी हो सकती है और गलत भी चलिए समझते हैं सही और गलत सूचना किसे कहते हैं और इनके बीच में फर्क क्या है सही सूचना आपको सही फैसले लेने में सक्षम बनाती है यह हमें चुनोतियों को समझने और उसे लड़ने की ताकत देता है इसके सहारे हमें परिशानी से मुकाबला करने की दिसा और विकल्प मिलते हैं यही नहीं परस्थिती कैसे भी हो अगर आप सूचना से लेस हैं तो आपका उसमें ढलना मुश्किल नहीं होता सही सूचना अक्सर जाच परक से गुजरते हुए भरोसे मन्सरोच से आती है इसमें भावनात्मक भाव के बजाए संतुलित जानकारी होती है सही सूचना हमें हमारी सेहत और जिन्दगी के बहतरी में मददगार साबित होती है ये हमें परिवार और जिन लोगों की हम परवाह करते हैं उनकी देख भाल करने में मदद करती है मसलन जिन माता-पिता को ये पता है कि उन्हें सही समय पर बच्चे का ठीका करण करवाना चाहिए उन बच्चों की रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ जाती है जिससे उनके बच्चे जीवन भर के लिए गंभीर बिमारियों से लड़ने में शक्सम होते हैं लोग तंत्र में सूचना की एहमियत कहीं बढ़ जाती है अगर जन्ता के बीच सही जानकारी है तो वो चुनाओं में सही प्रतिनी धी और सरकार का चयन करते हुए देश को प्रगति के पत पर ले जा सकती है सही सूचना एक सूचित और जिम्मेदार मद्दाता तैयार करता है जो अपने मताधिकार का प्रियोग लोब लालत से परे निर्विक्ता के सांथ करता है और इसी तरह तो लोग तंत्र की नियू मजबूत होती है सही सूचना के सहारे हम जीवन को संयमेद करते हैं और यह हमें अपने अधिकार, जिम्मेदारी, पसंद और हमारे द्वारा उठाए गए कदम के संभावित परिणाम को लेकर जागरू करती है सूचना ही वो टूल है जिसकी मदद से हम जिन्दगी की दशा और दिशा तई करते हैं इतना ही नहीं सही सूचना हमारे पास सकारात्मत्ता लाती है तो दोस्तो अब हम बात करते हैं गलत सूचना के बारे में सूचना यानि की जिस परिवेश में हम रहते हैं या जिस परिवेश में नहीं रहते हैं वहां की खबरें लेना एक सूजना है सूजना दो तरीके की हो सकती हैं पहली सूचना है वो जो सत्य हैं और दूसरी वो जो असत्य हैं लेकिन सुचनाओं के रोप में हम तक पहुँच रही है अब सुचना पहुँच गई लेकिन हर सुचना जब एक ब्यक्ति से दूसरे तक पहुँचती है किसी भी माद्धिम से तो उसे ब्यक्ति के भीतर विचारों का निर्माण होता है अगर सही खबर है तो भी विचार होंगे और अगर जूट खबर है या जो सही तत्यों पर आधारित नहीं है उससे भी एक environment बनता है हम देखेंगे कि कोरोना काल में ही कोविट से जुड़ी तमाम खबरे थी जिसमें रोज हमारे स्वास्तर डिपार्टमेंट का health bulletin जारी हो रहा था जिसमें ये थी कि पूरे उत्राखंड में इतने कोविट पॉजेटिव पाए गए इतने डिस्चार्ज हो गए इतने हमने जांच के दाएरे में हैं इतने मर चुके हैं एक जानकारी और ये था कि बहुत सारे लोग सोसल मीडिया के माधिम से ये भी जानकारी दे रहे थे कि वहाँ पर लोगों ने मास्क बांटे वहाँ पर लोगों को खाने की दिक्कत हैं थी तो ये किया गया और rule regulation क्या advisory जारी होती है दूसरी तरह उसी संक्रमनकाल में ऐसी भी खबरें हम तक पहुची कि घर के दर्वाजे के नीचे के पटाल को उखाड़के उसके नीचे कोईले मिलेंगे और उसका तिलग करने से कोविट भग जाता है और ऐसे भी सूजनाय मिले कि संसान घात की राख लगाने से भी कोविट भग जाएगा और लोगों ने ये भी कहा कि तवे का काला तिलग लगाने से भी कोविट भग जाएगा और ये हमारे इर्दिकिर्द या बाहर से मिली खबरों के आधार पर लोगों ने इस जुम्ले को आजमाया भी और इस से एक आजीब उठा पटक की जैसे इस्तिती हो गई कि कोविट ऐसे भी जाने वाला है क्या मैं मानूं की अपनी तरकिक बुद्धी के आधार पर भी अगर मैं समझूँ कोविट नाइन्टीन जो है एक संक्रमण है जो मनुस्य से मनुस्य में आता है और वो हमारी जो इम्मून सिस्टम है उसको डिफेक्ट करता है और धीरे धीरे अपनी ग्रेप्तों में लेता है जिसके लक्षण गले में ख्रास आना चकर आना बलब इस तरह केगी या बुखार आना ये हैं तो क्या तवे का कालिक अपने शिर में लगाने से क्या ये सारे सिंटम से या ये संक्रमण रुकेगा नहीं अब जब ये खबर समाज में फैलती है तो समाज वास्तविक और सही तथियों से उसका दिमाग हटके वो ऐसी चीज़ों की तरफ जाता है जो की सत्ति से बहुत परे होता है और जो उनके लिए और खतरनाग साबित हो सकता है खतरनाग इस्तिती में तो इन सारी चीज़ों को समझने का प्रियास भी हमें करना चाहिए और मैं यही कहना चाहूंगा कि जब भी कोई खबर एक से दूसरे वेक्तिती तक पहुंचती है उसकी सत्तिता को जाच कर सत्तिता को परहक कर उसे आगे फरोट करना चाहिए बहुत सारे लोग खबरें भे सचे हो तो वहां पहुंचाओ सचे समाज से वक हो तो वहां पहुंचाओ इसी चीज़ों को वहां पहुंचाने से पहले अपनी करसोटी पर परखना चाहिए कि आखिर ये बात है क्या और जब हम ये सब परखने की बातें करेंगे तो फिर गलत चीज़ों को एक दूसरे तक पहुजना और उसका अंजाम गलत होने से हम समाज को और अपने को बचा भी सकते हैं धनिवाद गलत सूशना की बुनियाद जूट है और ये नकारात्मक SND के तहत बनाई और फैलाई जाती है ब्रामक सूशना, फेक नियूज, चैनात्मक जानकारी और संदर्व रहित जानकारी इसके कुछ उदारन है आईए जानते हैं गलत सूशना खतरनाग होती है जिसकी कीमत इनसानों को जान देकर भी चुकानी पड़ जाती है आजकल आप देखते हैं कि अफवा, अथवा घातक जानकारी जो की ओनलाइन माधियम जैसे शोसल मीडिया, वेबसाइट और वाटसब जैसे मैसेजिंग एप्लिकेशन के माधियम से फैलाई जाती है लोगों के लिए ये अपवाहें चिन्ता का कारण बन जाती हैं या जन्ता के बीज दहशत पैदा करती हैं जिससे इनका ब्रहमक परचार होता है जूटी सूचना पर लोग बेकाबू हो जाते हैं और कारवाई करते हैं ये एक्शन उग्र हो सकते हैं जिसका हानिकारक प्रभाव समाज पर पढ़ सकता है और इन्हें फिर वापस बदला नहीं जा सकता ऐसी बहुत सारी घटनाएं हुई हैं जहां पर गलत और ब्रहमक सूचनाओं के कारण लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी है और रोजी रोटी से हाथ धोना भी पड़ा है जिसने बुनियादी धाचे को ऐसा नुकसान पहुँचाया है जिसकी कभी भी भरपाई नहीं क की जा सकती है और जो समुदाय गलत सूचना के प्रसार से पहले सदभाव से रहते थे उनके बीच अब अंधविश्वास पैदा किया जा रहा है कोरोना महमारी को लेकर भी कई तरह की अफवाहत देखने में आई है इरान में ये अफवाह फैला दी गई कि अलकोहल पीने से कोरोना महमारी का सिकार होने से बचा जा सकता है जबकि इसका परिणाम ये हुआ कि बहुत से लोग जहरीला अलकोहल पीने से मर गए भारत में भी बहुत सारी अफवाहों की वज़े से तनाव और भेदबाव पैदा हुआ कई मामलों में मेडिकल सिवा से जुड़े लोगों को अफवाहों के कारण परेशानी उठानी पड़ी वाचसाप फॉरवर्ड में आई इस तरह की सूशना की सेनिटाइजर पी लेने से इस हमारी के संक्रमर से बचा जा सकता है और इस वज़े से भी कई सारे गंभीर मामले सामने आई कई लोगों ने इसे बचने के लिए अफवाहों पर भरोसा कर ब्लीच में भी नहा लिया और जिसकी वज़े से उनकी सेहत पर गंभीर असर देखने को मिला पाकिस्तान की एक एंजियो द्वारा इस प्रकार का वीडियो बना कर दिखाना कि कराची में बच्चों की किड्नैपिंग कितना आसान है हलाकि उनका मकसद बच्चों की सुरक्षा और हिफाज़त को लेकर जाग रुकता फैला ना था लेकिन भारत में विभिन हिस्से में इस वीडियो के साथ छेड चाड़ कर इस प्रकार फैलाया गया कि मोटर साइकिल पर लोग बच्चों का अपहरण कर रहे हैं इस प्रकार छेड चाड़ किये हुए इस प्रचारित वीडियो का परिडाम मॉब लेचिंग हत्या जैसी घटनाओं की रूप में देखने को मिला सूचना का हम उप्योग करते चले जाएं यह खत्म नहीं होगी इसमें बहुत सारे लोगों की साजिदारी हो सकती है तथा यह एक सांत किसी को भी नुक्सान पहुँचाई बिना प्रियोग में लाई जा सकती है यह लोगतांत्रिक संसादन है जिसका उप्योग हर वर्ग किसी भी समय कर सकता है अतह सूचनाएं सारपून और समरक्षित होती हैं जिसका मूलियांकन वव्याख्यान संबव है इसके उप्योग करने से यह खत्म नहीं होगी यह समू या समाज द्वारा साजी भी के कारण ही है जो प्रमानिक स्रोध के रूप में इस्तापित हैं सूचना एक मानवी विचार भी है मनुष्य एक सामाजिक प्राणी होने के कारण मानवी गतिविधियों से सीधा जुड़ा रहता है समाज में जब भी किसी चीच की आवश्यक्ता होती है तो उस पर शोध हो जेता है नई परिकल्माएं जन में लेति हैं नए विचार मानो मस्तिस्क में आते हैं और जब भी हमें कुछ भी नई जानकारी मिलती है तो उसे हम सूचना का नाम देते हैं कहा जा सकता है कि जब जानने वाले तथा जानकार के बीच कोई अंतह क्रिया होती है तो सूचना उत्पन्न होती है कोई भी अच्छी सूचना जब तक प्रभावी नहीं कही जा सकती तब तक उचित संचार माधिमों द्वारा प्राप्त करता तक न पहुंचे तो सूचना को परिभासित करना अर्थी कथिनकारी है तथ्य आंक्डे डाटा आदि को सूचना ही माना जाता है सूचना वो आक्डे हैं जो व्यक्तियों के मध्य से प्रेशित हो सके तथा प्रतेक व्यक्ति उसका प्रियोग कर सके सूचना का उप्योग जिस रूप में जीवन विज्ञान वग्रन्थावली में करते हैं उसे तथ्य कहते हैं एक जानकार के अनुसार जब भी हम किसी विशे से सम्मंदित तथ्यों के बारे में पढ़ते हैं तो उसे भी सूचना कहते हैं सूचना व्यक्तियों तथ्यों और आकरितियों का एक संकलन भी होता है सूचना समाचारों तथ्यों आकणों प्रतिवेदनों अधिनियम वन्याया एक नेड़यों प्रस्ताओं और इसी तरह की अन्य चीजों से भी सम्मंदित होती हैं और इतिहास इस बात का गवा है कि वस्तू की जरूरत खटकती है तो इसके लिए अनुसंधान किया जाता है इस अनुसंधान से विचार मानव मस्तिस्क में आते हैं और नए नए तथ्य पैदा होते हैं इन्हीं को हम सूचना का नाम देते हैं सूचना वो है जो मानव जैसे चिंतनसील प्रानी को सोचने के ल सूचना के अंतरगत नीड़न निर्धारन प्रकिरिया से संबंधित सूचना आती हैं इसके अंतरगत संयुक्त गतिविदियों की परिभासाएं उद्देश जिम्मेदारी का निर्धारन कारियों का विकेंद्री करन आदी से भी सम्मलित किया जाता है सूचना जो बातें आपको आपसे संबंधित किसी कारिय या दस्तावेजो से संबंधित आपचारिक जानगारी देते हैं उसे भी हम सूचना का ही नाम देते हैं लेकिए सूचना का मतलब है एक communication, एक संचार को ही सूचना कहा जाता है और सूचना जब लोगों तक पहुंचती है तो एक communication का रूप लेती है और वो ही फिर ब्रहविस्तर पर जाती है तो वो एक बड़ी सूचना का रूप लेलती है सूचना के माध्यम अब बहुत ही divers प्रकार के सूचना के माध्यम हो गए है आपको सूचना का माध्यम आपका electronic media हो सकता है, print media हो सकता है, social media हो सकता है या फिर सूचना का माध्यम एक सांकेतिक रूप में भी हो सकता है कि जो कई बार हम सांकेतिक रूप में भी समझ लेते हैं कि वो भी एक सूचना का माध्यम समझ आता है ये सूचना का माध्यम आप अगर आज बात करें तो सूचना को हम दो तरीके से देख सकते हैं अगर हम कुछ समय प्राचीन समय की बात करें या कुछ पहले के समय की बात करें तो सूचना का माध्यम बहुत सीमित संसादनों से हमें सूचना प्राप्त होती थी, उसमें चाहे तो सूचना लोगों के माध्यम से होती थी, चाहे तो लोग जब कही बार इखटा होते थे, उस उसके बाद जो हमारे समचार पत्र हैं, विभिन परकार के समचार पत्र हैं, तो वो एक सूचना का माद्यम थे, और उस सूचना का समचार पत्र थे उनकी भी अलग-अलग कैटिगरी थी, वो एक हमें देजब्यापी हमें सूचना देते थे, रिजनल लेबल पर हमें सूचना जब से हम डिजिटल मीडिया की बात करें, तो सूचना बहुत एजिली हम सब को मिल रही है, और पूरी दुनिया की सूचना बहुत चंद सेकेंडों में आपके पास होती है, आपके फोन के माध्यम से, और जो इस तरीके के अप्लिकेशन्स हैं, चाहे गूगल के अप्लिकेश तो उससे सूचना बहुत एजिली मिल रही है, लेकिन कई बार क्या होता है कि इसकी बिश्वसनीता कितनी है, ये भी एक जानने की चीज है, कई बार आप देखते हैं कि सोचल मीडिया के माध्यम से, आज जो मैं देखता हूँ कि सोचल मीडिया के माध्यम से कई बार गलत पूरी संचारित होती हैं और उसके बाद उसके कई हमें रेपर्सकर्सन जो की निगेटिव रेपर्सकर्सन होते हैं, वो समाज में देखने को मिलते हैं और उसके बाद समाज का एक बड़ा नुकसान उससे होता है और जो समाज के तबके के, मुझे ऐसा लगता है कि कई बा प्रशारिती है और जब हम उसकी बिश्वस नीता को नहीं देखते हैं, उसका सिधा सदा अशर क्या होता है यो आम जैन्मानस होता है। उनकी जिन्दगी पर बहुत बड़ा असर होता है। तो सबसे पहले तो यह है कि जो हमें सूचना मिल रही है, उसकी बिश्वशनेता को परक लें, क्या वो सही है या गलत है, उसको हम जाच लें। कई बार कैसा होता है कि इसका सीधा सीधा असर हमारे समाज के उपर होता है, और नकारत मकुरूप में होता है। कई बार देखिए, अगर हम जैसे बात करें कोविट की, तो कोविट को लेकर कि कई तरह की ब्रहांतिया फैला दी गई, कई तरह की चीजों को इस तरह के से प्रसारित कर दिया गया कि जिससे की जो आम जो जनता है और जो छोटे लोग हैं जो छोटे तपके का समाज है उसके उपर बहुत बड़ा असर होगा तो इस तरह की से कई चीजों को धर्म से जोड़के प्रसारित कर दिया जाता है कि आज हमारे पास इतने माध्धिम हो चुके हैं क्योंकि आज जब हम बात करें डिजिटल इंडिया की बात करें तो एक जो टेक्नलोजी है जो एक पहुंच है वो आम आत्मी तक है तो कोई भी अगर मेरे पास अगर कोई सूचना आती है तो मैं कम से कम उसको उसकी को देखे परखे जाचे उसके बाद उसमें कुछ रियक्ट करें कई बार क्या होता है कि हमेरे सूचना है तो मिलती है और हम उसकी विश्वशनिता को परखे बिना उस पर रियक्ट करने लगते हैं और वो रियक्शन हमारा बहुत अच्छा भी हो सकता है तो मुझे लगता ह कि दोनों पहलों में ये ठीक नहीं है कि हम उसको उसको उसके बहुत ज़्यदा विश्वास कर लें या उसके विश्वास ना करें तो इस सबसे पह मेरा तो मानना यह है कि हम उसकी विश्वशनिता को पर रखें सूचना की उसके बाद जो हमें हमारे जो रियाक्शन है जो हमें उसमें करना है उसको करें हम सब मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और मानवी गत्विधियों से सीधे जुड़े रहते हैं हमें किसी चीच की आवश्यक्ता होने पर उसकी शोद की जाती है जिससे नई परिकल्पनाएं जन में लेती हैं और ये परिकल्पनाएं तंत्रिकाओं के माधिम से मस्तिस्क तक ले जाये जाती हैं जब भी हम एक दूसरे से बात करते हैं तो एक नई सूचना हमें प्राप्त होती है और जब मनुश्य विचार करता है तो उसके मस्तिश्क में अनेक सूचनाएं इकठी हो जाती हैं अब इनी सूचनाओं को विभिन प्रकार से प्रकट किया जाता है जैसे कि मौखिक, संकेतों द्वारा, मीडिया द्वारा सूचना वो आकड़े हैं जो व्यक्तियों के मध्धि से प्रेसित हो सके तथा प्रतेग व्यक्ति उसका प्रियोग कर सके सूचना किसी विषय से समद्धित तथ्यों को भी कहते हैं जिसमें आकार को परिवर्टत करने की शम्ता होती है पहले हमारे पास एक पारंपरिक तरीके से सूचना आती थी भारती पारंपरिक ग्रामेड जनसमाच जहां सूचना का अधिकार तो दूर की बात है अधिकार शब्द की व्यापती तक नहीं थी तो ये सोचने की बात है कि सूचना का अधिकार नामक कानून किस तरह उन लाखों असंख्य लोगों तक पहुँचेगा सूचना ये गली, महले, बगड, गाउ, कसबे वो शहर की हो सकती है हमें सिर्फ नई सूचना से मतलब है सूचना हमें अलग-अलग तरीके से मिलती है पत्र-पत्र का, रेडियो, टेलिविजन, SMS, ब्लॉग, फेस्बुक, ट्वीटर के जरिये मिलती है जैसी सूचना मिलती है, वो ठीक, वैसी ही दूसरे को हम लोग भेज देते हैं बिना सोचे समझे और इसे वास्तविक्ता से सूचना की विश्वशनियता बढ़ती है सूचना मनुष्य के लिए हत्यार तभी बनती हैं जब आवशक्ता अनुसार सहमत तरीके से प्रेयोग हो सके परंपरागत संचार माधिमों से लेकर पत्र, टेलीफोन, रेडियो, दूरदर्सन, कम्प्यूटर, इंटरनेट, ब्लॉक, फेस्बुक ये सब आदी नजाने कितने माधिम हैं जो हमें अलग-अलग तरीके से सूचनाएं पहुचाने का काम करती हैं इस प्रकार सूचना, सामानित, तथ्य, ग्यान, आकड़े, विवेक इन सभी के समानार्थी हैं व्यापक अल्थ में सूचना से हमारा अभिप्राई एक ऐसे ग्यान से है जो किसी विशेस, तथ्य, विशे, अथ्वा, घटना से सम्मंधित हो आज एक और परिवर्तन सूचना के संदर्ब में जो हुआ है, वो यह है कि आज तेजी से सूचना का स्वरूप भी बदल रहा है ग्रामीर छेतर के संदर्ब में हम देखें तो ये स्वरूप अत्यंत बदला हुआ दिखाई दे रहा है ग्रामीर छेत्र में जहां एक तरफ सूचनाओं का स्वरू बदल रहा है तो वहीं दूसरी और उन्वे विभिन नताएं भी बहुत ज़ादा दिखाई दे रही हैं आज हमें इंटरनेट के माध्यम से अलग-अलग प्रकार की सूचनाएं प्राप्त होती हैं तो दोस्तो आज हमने बात की सूचना के बारे में सूचना किस तरीकी की होती हैं और कितने रूपों में वो सामने आती हैं सूचना वो इधन हैं जिससे मानव प्रगर्ती की राह पर आगे बढ़ता है हमें प्रती दिन अपने जीवन में किसी ना किसी चीट से जुड़ी जानकारी चाहिए होती है डिजिटल योग में सूचनाओं की उपलब्धता बहुत अधिक बढ़ गई है पहले जहां लोगों को कोई भी जानकारी ढूटने के लिए प्रियास करने पड़ते थे अब दिन रात सूचना की बारिश हो रही है जिसकी वजह से सही और गलत जानकारी के बीज अंतर नेड़ लेना मुश्किल हो गया है देश भर में विभिन भासाओं में सूचना तक आसान पहुशने दूरी और समय की बाधाओं को तोड़ दिया है पहले सूचना एक निश्चित समय पर अखबार, मैगजीन और रेडियो के जरिये मिलती थी लेकिन अब सोशल मेडिया के जरिये बिना परखे 24 गंटे उपलब्द रहती है सही सूचना हमारे लिए उपयोगी और मददगार होती है वही गलत सूचना भारत जैसे लोकतांत्रिक देश को इस तरह से शती पहुँचा सकती है कि इसका प्रभाव ना केवल एक व्यक्ति पर बलकि पूरे सामाजिक तानेबाने पर पड़ रहे है यह सुचना और समझना पहत जरूरी है कि हम अपनी उम्र और अच्छी सिक्षा की प्रिष्ट भूमी के बावजूत गलत सूचना और अफवाह में फस सकते हैं इसलिए जरूरी है कि किसी भी जानकारी को आँख बंद करके सुईकार और उस पर भरोसा करने से पहले उसे अच्छी तरह से परखलें आँखे बंद करके मान न लें और नहीं कोई भरोसा जिताएं किसी भी प्रकार की सूचना पर भरोसा करने या उस पर चलने से पहले उसे सत्यापित करने की जिम्मेदारी हम सब की है तो दोस्तों इसी के साथ अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे अगर आपका कोई भी सवाल या फीडबेक है तो किरपिया हमें संपर के करें और हमारा संपर के नंबर है 95 36 47 666 सुन्य इसी के साथ अपनी रेडियो साथ ही हेमा को दीजे इजाजत नमस्कार